नमस्कार and I welcome you to World Affairs. मैं prashant dhawan. Now यूएस ने यूक्रेन रशिया वॉर के बीच में अब तक का सबसे बड़ा स्टेप उठाया है। यूएस अब शॉर्ट रेंज और Long range Rockets लॉन्च करने वाला HIMARS सिस्टम भेजेगा टू यूक्रेन आर्मी, और यूक्रेन इससे ऑब्वियसली रशिया के जो सोल्जर्स हैं इनको मारेगा। और ये मैं आपको बता दूं, रशिया के लिए एक बहुत ही ज़रा ख़राब न्यूज़ है। ऑलरेडी मैं देख रहा हूं कि बहुत से geopolitical experts, foreign policy experts ये कह रहे हैं कि रशिया यूक्रेन वॉर हार चुका है। और यहाँ पर आप कहेंगे कौन सा एक्सपर्ट ने कह दिया, वॉर तो चल रही है अभी, देखा जाएगा अभी, चाहे वॉर लंबी चले, छह महीने लंबी चले, मगर रशिया हार चुका है, ये किसने कहा है? तो देखो, भारत के पूर्व फॉरेन सेक्रेटरी श्याम सरन साहब ने रिसेंटली ये कहा है कि Russia has lost the Ukraine war, और चाइना भी अब रियलाइज कर रहा है कि इन्होंने रॉन्ग बैट ले ली। ये जो प्लान बना के बैठे हुए थे कि रशिया के साथ मिलकर एक नया वर्ल्ड ऑर्डर बनाएंगे, ये प्लान अभी के लिए बुरी तरीके से फेल कर चुका है। और मैं आपको ये बता दूं, हमारे देश के जो पूर्व फॉरेन सेक्रेटरी हैं, आप समझ सकते हैं इनको फॉरेन अफेयर्स के बारे में, इंटरनेशनल रिलेशंस के बारे में कितनी जानकारी होगी। और अगर ये खुद कह रहे हैं कि Russia has lost the Ukraine war, तो डेफिनेटली रशिया का जो कैंपेन है यूक्रेन में ये सही ढंग से तो आगे बिल्कुल नहीं बढ़ रहा। और अब जो एडवांस रॉकेट्स भेजेगा यूएस यूक्रेन को, इससे आप देखोगे कोई बड़ी बात नहीं है कि जो दोनबास का रीजन कब्जा चुका है रशिया, ये भी रशिया को होल्ड करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाली है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि यूएस ने रिसेंटली किया क्या है और इसका ओवरऑल इंपैक्ट क्या होगा रशिया यूक्रेन वॉर में। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि international day of UN peace keepers ये रिसेंटली ऑब्जर्व किया गया था किस तारीख को? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, 28 में, 30 में, 31 में या फिर 29 मई को। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। और सबसे पहले तो यहाँ पे आपको समझना होगा कि रशिया किस तरीके से अब धीरे-धीरे यूक्रेन की टेरिटरी को कब्जाने की कोशिश कर रहा है आर्टिलरी के जरिए। आर्टिलरी गन्स के बारे में आपने पचासी बार सुना होगा, चाहे कारगिल युद्ध हो या फिर जो गल्फ वॉर हो रही है, दुनिया भर की वॉर्स में पिछले 50 साल में आर्टिलरी गन्स का बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया है। तो रशिया के सैनिक भी यही कर रहे हैं, आर्टिलरी गन मंगाई, बॉम्बार्डमेंट करी, जो यूक्रेन की आर्मी है उनको पीछे धकेला, फिर एरिया कब्जा लिया। ऐसे कर करके 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर धीरे धीरे ये लोग एडवांस कर रहे हैं। It is slow, मगर अभी भी कुछ इलाके हैं वहां पे रशियन मिलिट्री आगे बढ़ रही है। नाउ इसको काउंटर करने के लिए यूएस ने डिसाइड किया कि ये लोग himars भेजेंगे यूक्रेन आर्मी के पास। अब himars क्या है? himars एक रॉकेट लॉन्चर है, अपने आप में मोबाइल रॉकेट लॉन्चर है, मतलब कि आराम से इसको आप मूव कर सकते हैं और इसकी रेंज है 80 किलोमीटर। तो रशिया की कोई भी जो आर्टिलरी है इसकी रेंज आपको 80 किलोमीटर नहीं मिलेगी, एटलीस्ट जो यूक्रेन में ये लोग यूज़ कर रहे हैं उनकी रेंज 80 किलोमीटर है नहीं। तो आप कह लीजिए ज़्यादा रेंज वाले रॉकेट लॉन्चर अब यूक्रेन आर्मी के पास आ जाएंगे। ये लोग रशिया की आर्टिलरी को आराम से अटैक करके पीछे हट सकते हैं, इससे रशियन मिलिट्री आगे नहीं बढ़ पाएगी। ये प्लान है यूएसए का। और आप अगर टैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हाँ ठीक है, रॉकेट लॉन्चर 80 किलोमीटर के रेंज के, और नाम भी है इस सिस्टम का himars, मतलब कि high mobility artillery rocket launching system, तो मतलब कि रॉकेट आपने लॉन्च कर दिया, उसके बाद आराम से ट्रक में बैठ के सोल्जर्स मूव कर सकते हैं और वापस फिर से अगर रीडिप्लॉय करना है सिस्टम को तो बस सोल्जर्स को बाहर निकलना है, एक्टिवेट करना है सिस्टम को और फिर से ये रॉकेट बरसा पाएंगे। और रशियंस को बहुत दिक्कत आएगी लोकेट करने में कि himars से अटैक इन पर किस लोकेशन से हो रहा है। और जो यूएस और यूक्रेन करने वाले हैं रशिया के साथ, इंटरेस्टिंग बात देखिए, इंडिया ने भी किया था पाकिस्तान के साथ कारगिल वॉर में। जो कारगिल का युद्ध हुआ था उसमें आपको पता होगा हमने पिनाका मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर का यूज किया था। जी हाँ, जो ये himars है ये भी एक रॉकेट लॉन्चर है, ऑलमोस्ट सेम टाइप का रॉकेट लॉन्चर इंडिया के पास भी है, इसका नाम है पिनाका। और बिल्कुल 1999 में इसको कारगिल वॉर में हमने यूज किया था। ये अकेली वॉर है जिसमें हमने पिनाका को प्रॉपरली यूज किया और पाकिस्तान को इससे हैवी लॉसेज हुए थे। पाकिस्तान को सैनिकों को समझ नहीं आ रहा था कि बेसिकली पिनाका से अटैक हो कहाँ से रहा है, क्योंकि एक तो लॉन्ग रेंज अटैक थे, उसके अलावा बिल्कुल प्रिसाइज थे। फिर दूसरी बात यह है कि जब इनको पता लगता था कि अच्छा ठीक है पिनाका से यहाँ से अटैक हो रहा है, तब तक पिनाका मिसाइल की जो ये कॉन्वॉय है, जो ये ट्रक है, ये मूव कर जाती थी और फिर किसी और लोकेशन से अटैक स्टार्ट हो जाते थे। तो बहुत अच्छा टैक्टिकल मूव है बाय यूएस, मगर मैं कहूंगा एक जगह बाइडन ने गलती कर दी और उस वजह से कोई बड़ी बात नहीं है कि ये वॉर आगे खींच सकती है और रशिया एक टाइम पर मजबूरी में आकर कुछ बड़ा भी कर देगा। क्योंकि himars में आप देखो दो टाइप के रॉकेट लॉन्च कर सकते हो। एक तो है यहाँ पर छह गाइडेड मिसाइल, छोटे गाइडेड मिसाइल होते हैं ये, इनकी रेंज आपको मैंने बता दी 80 किलोमीटर के आसपास। फिर यहाँ पे आप एक बड़ा मिसाइल भी यूज कर सकते हो जिसकी रेंज 300 किलोमीटर तक के आसपास है। Now initially मुझे याद है जो बाइडन ने यह कहा था कि जो ये 300 किलोमीटर की रेंज वाले मिसाइल है ना, ये हम यूक्रेन को नहीं देंगे क्योंकि यूक्रेन इससे हो सकता है कि कल को रशिया की जो धरती है इस पे अटैक कर सकता है। बाइडन ने यह बात कैटेगोरिकली बोली थी कि we will not supply Ukraine with long range rocket that can hit Russia. अब ये स्टेटमेंट दी बाइडन ने, 24 घंटों बाद यू टर्न मार लिया, कंप्लीट यू टर्न, और कहा कि जो ये 300 किलोमीटर की रेंज वाला रॉकेट है ये भी ये लोग प्रोवाइड करेंगे यूक्रेन को। तो अब देखो क्वेश्चन है यूक्रेन पर कि क्या ये लोग ये 300 किलोमीटर के रॉकेट्स क्या यूज करेंगे रशिया की धरती पर, और अगर इन्होंने यूज कर लिए तो डेफिनेटली मैं आपको बता रहा हूं रशिया सोचेगा टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स के बारे में। एंड ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि जैसे ही यूएस ने अनाउंसमेंट करी कि ये लोग himars भेजेंगे यूक्रेन को, Long range weapons यहाँ पर इंक्लूडेड होंगे, रशिया की धरती को यूक्रेन हिट कर सकता है, रशिया ने न्यूक्लियर फोर्सेस ड्रिल फिर से करनी स्टार्ट कर दी है। तो इसका मतलब यह है कि रशिया अब एक टैक्टिकल न्यूक्लियर वॉर के लिए तैयारी कर रहा है। मैं अगेन ये नहीं कह रहा कि 100% Russia tactical nuclear weapon use करेगा, मगर रशिया को धकेला जा रहा है वहां पे। एंड मेरी जियोपॉलिटिकल समझ जेन्युइनली कह रही है कि रशिया कुछ बड़ा करेगा, या तो रशिया कुछ बड़ा करेगा या फिर एक बार को कहेगा कि चलो ठीक है बस वॉर यहीं पे हम रोक देंगे, आगे वॉर बढ़ाएंगे नहीं। क्योंकि जिस टाइप के वेपन्स अब यूएस प्रोवाइड कर रहा है यूक्रेन को, यूक्रेन अब ना सिर्फ डिफेंस करेगा, अब ये ऑफेंस भी करना स्टार्ट कर देंगे। They will start attacking Russian Federation. तो आप अगर short term point of view से देखें तो बिल्कुल बाइडन ने एक बहुत ही बड़ा डेथ ब्लो मारा है Russian Army को और रशिया को इससे काफी नुकसान होगा। मगर मेरा पर्सनली ये मानना है कि इस मूव से लॉन्ग टर्म में वर्ल्ड पीस को काफ़ी नुकसान होगा और रशिया एक लेवल पे आके इसका एक बड़ा जवाब देगा। मैंने रेगुलरली रशिया के जो लोग हैं, उनका जो सोशल मीडिया है उसको मॉनिटर किया है, देखा है वहाँ पे लोग क्या बात कर रहे हैं। रशियंस में अब एक टाइम पे आके ना बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन आ चुकी है। यूक्रेन वॉर को देखकर, जो इनकी एम्बेरसमेंट हुई है इंटरनेशनल स्टेज पर, ये सब देखकर रशियंस अब वापस अपनी रिस्पेक्ट चाहते हैं। और जहाँ तक मैं इनकी देखता हूँ, इनकी कमेंट्स, इनकी बातचीत, जो इनका मीडिया के लोग कह रहे हैं, ये लोग कुछ अगली करने को भी तैयार हो जाएंगे अपनी रिस्पेक्ट वापस पाने के लिए। और जिस रिस्पेक्ट की ये लोग बात कर रहे हैं, ये कोई अच्छे काम करने वाली रिस्पेक्ट नहीं होगी। ये लोग बस चाहते हैं कि दुनिया इनसे डरे, एक रशिया का जो एक रॉब है इनको वापस मिल जाएगा, रशियन फेडरेशन, रूथलेस मिलिट्री। तो ये वापस एक्वायर करने के लिए कोई बड़ी बात नहीं है रशिया कुछ बड़ा करे इन द नियर फ्यूचर। ना वापस आते हैं हमने क्वेश्चन में जो मैंने आपसे पूछा था कि international day of UN peace keepers ये ऑब्जर्व किया गया था किस तारीख को, तो सही उत्तर इसका है ऑप्शन डी 29 मई को। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ब्लू हेलमेट्स कहा जाता है यूएन पीस कीपर्स को और यूनाइटेड नेशंस खुद इनका इंटरनेशनल डे सेलिब्रेट करता है every single year. And finally यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे I I T, JEE, NEET, bank, SSC, UPSC, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा link. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर upsc, क्लिक करिए upsc पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का यूनिक कोर्स जिसमें आपको हैवी सेविंग होती है अगर आप यूज करते हैं प्रोमो कोड PD10। मान लीजिए अगर आपके पास अभी है एक दो साल का टाइम, आराम से आप 2024-25 में upsc का अटेम्प्ट देना चाहते हैं, तो जो 24 महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पे अगर आप कोड यूज करते हो PD10 तो प्राइसेस गिरने यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will just start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.